इजराइल युद्ध हार चुका है, उसके आर्थिक संकट से घिर चुका है इजराइल। अब जो है ईंधन खत्म हो चुके हैं, तेल खत्म हो चुका है। नमस्कार, मैं BAUTY GIRI और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ। जिस तरीके से हमने आपको पूरी पुरानी वीडियोस में, पिछले वीडियोस में बताया था कि किस तरीके से हमास ने रणनीति बनाई है इजराइल को आर्थिक संकट में डालने के लिए, भीख मांगने के लिए मजबूर करने वाला है, और वो दिन अब आ चुका है। इजराइल के पास ईंधन खत्म हो चुके हैं, तेल खत्म हो चुका है, दुनिया में उसके प्रोडक्ट्स का बॉयकॉट हो रहा है, नेतन्याहू के लिए थू-थू हो रहा है, निंदा हो रही है, और ये हालत है इजराइल की। इजराइल की जनता ये सब कुछ समझ रही है और वो चाहती है कि फिलिस्तीनियों पर जो है चल रहे बर्बरता को विराम दिया जाए, फिलिस्तीनियों को बख्श दिया जाए, इजराइल जो है सीज फायर करे, युद्ध रुक जाए। लेकिन नेतन्याहू की बौखलाहट देखिए कि वो मानने को तैयार नहीं है। वो फेक वीडियोस बनवा रहे हैं, फेक खबरें बता रहे हैं कि इजराइल जीत रहा है, लेकिन जमीनी हकीकत यह है कि इजराइल लगातार युद्ध हारता जा रहा है। जिस इजराइल का ये दावा था कि वो दो दिन में पूरे गाजा को कब्जा कर लेगा, इतने दिन हो गए, तैतालीसवां दिन है युद्ध का, और अब तक जो है कुछ भी नहीं कर पाए हैं नेतन्याहू। उल्टा दूसरों उनके खिलाफ उनकी ही जनता विरोध में खड़ी हो गई है। वहां उनके मंत्रिमंडल में अपने ही मंत्री उनकी निंदा कर रहे हैं, उनके फैसलों के निंदा कर रहे हैं, उनकी जनता जो है सड़कों पर उतर रही है कि युद्ध रोका जाए। जिस तरीके से, और हमने आपको बताया था कि किस तरीके से सस्ते रॉकेट और उनके लाखों के मिसाइल बर्बाद किए जा रहे हैं। जमीन से जो है हमास लड़ाई लड़ रहा है और उनके साथ में हिजबुल्लाह, हूती जैसे संगठन है, वो जमीन पर इजराइल को घेर रहे हैं। इजराइल के चारों तरफ से जो है हमले हो रहे हैं, इजराइल फंसता जा रहा है। पहले आठ शहर खाली कराया गया था, उसके बाद ग्यारह, और अब का हालिया अपडेट ये है कि अट्ठारह शहरों को खाली करा दिया गया है। जनता वहां से भाग रही है, जनता की जान संकट में है, इजरायलियों की जान संकट में है, और ये उनके शासक को समझ नहीं आ रहा। वो सत्ता पाने के लिए इतना बौखलाया हुआ है। नेतन्याहू की बौखलाहट समझ आ रही है। सवाल कर रहे हैं लोग कि क्या नेतन्याहू पागल हो चुके हैं, क्या उनका दिमागी संतुलन खराब हो चुका है, क्या उन्हें समझ नहीं आ रहा कि तमाम जो उनकी जनसंख्या है, इजराइल फिलिस्तीनी जो है और इजरायली दोनों दोनों की जान संकट में डाल रहे हैं। आखिर उनका गुनाह क्या है? क्या ये कि इजराइल की सत्ता में एक ऐसा सनकी बैठा हुआ है जो दोबारा से सत्ता में आने के लिए सबको मौत के घाट उतार देना चाहता है? उसे पता है कि वो दूसरी बार सत्ता में नहीं आएगा, तो इसलिए वो देश में वो कर रहा है, देश में बॉर्डर पर तनाव बनाकर युद्ध करवा रहा है, देश को युद्ध में झोंक रहा है और जनता को मौत के घाट उतार रहा है, जनता को मौत के मुंह में धकेल रहा है। जनता नहीं चाहती कि युद्ध हो, लेकिन नेतन्याहू युद्ध करवा रहे हैं। ये वहाँ के लोगों की जनता को समझ आ चुकी है। वहीं फिलिस्तीनी जो है वो भी अब समझ चुके हैं कि उन्हें आज़ादी चाहिए तो लड़नी पड़ेगी, और वो अब लाइन लगाकर हमास में खड़े हैं। हमास में भर्ती के लिए फिलिस्तीन में, गाजा में जो है लाइन लगा हुआ है। वहाँ की जनता फिलिस हमास संगठन से जुड़ रही है और सर पर कफन बांधकर निकल चुकी है, क्योंकि उनके सपने टूट चुके हैं। सोचिए, हर कोई सपना देखता है। किसी ने सोचा होगा कि वो अपने परिवार के लिए कुछ करेगा, किसी ने, युवाओं ने सोचा होगा कि आगे जाकर डॉक्टर, इंजीनियर, साइंटिस्ट बनेंगे, किसी ने सोचा होगा अपने बच्चों को पढ़ाकर साइंटिस्ट बनाएंगे, किसी ने कुछ सोचा होगा, किसी ने कुछ सोचा होगा, किसी ने कुछ सोचा होगा, लेकिन अब जो है सारे सपने टूट चुके हैं। किसी ने भाई बहन खो दिए, माता पिता खो दिया, किसी ने पूरा परिवार खो दिया, तो छोटे छोटे बच्चों ने अपने पूरा परिवार खो दिया, वो अनाथ हो चुके हैं। इस हद तक वहां पर बर्बरता की गई, इस हद तक जो है वहां की जनता परेशान है और उसी बर्बरता का बदला लेने के लिए अब जो है फिलिस्तीनी पूरी तरीके से सर पर कफन बांधकर सुसाइड बॉम्ब बन चुके हैं। वो अपने शरीर पर बॉम्ब लेकर वो इजरायलियों के बीच जा रहे हैं, इजरायली सैनिकों के बीच जा रहे हैं और बॉम्ब फोड़कर जो है धमाका कर उनके तमाम टैंक और उनका जो है पूरा समूह खत्म कर रहे हैं। पूरा एक बार में सैकड़ों सैनिकों की मौत हो रही है लाइन में लगाकर। लाइन में सोचिए, हमास और हिजबुल्लाह जो है हूती मिलकर जो है हमले कर रहे हैं, रात भर हमले करते हैं और ज़मीन पर लाइन लगाकर लगातार मारे जा रहे हैं सैनिकों को, इजरायली सैनिकों को। ये पूरी तरीके से जनता परेशान है। ये इन सैनिकों को जिन्हें मारा जा रहा है, आखिर उनका कसूर क्या है, उनके परिवार पर क्या बीत रही होगी, ये नेतन्याहू को समझ नहीं आ रहा है। सैनिक जो है अपने शासक के बात को मानते हुए वो आगे बढ़ रहे हैं और नेतन्याहू जानते बूझते मौत के मुंह में धकेल रहे हैं सैनिकों को, अपनी जनता को, 80 लाख की जो जनता है उन्हें मौत के मुंह में धकेल रहे हैं।
उन्हें, उनकी बौखलाहट इस हद तक है कि उन्हें समझ नहीं आ रहा कि वो क्या कर रहे हैं और फेक वीडियोस बनवा रहे हैं। यहाँ तक कि जिस, और BADI KHABAR ये है कि 15 नवंबर को AMERICA ने बयान दिया है। उसका कहना है कि अलसिफा अस्पताल तक जाने का निर्णय सिर्फ और सिर्फ इजराइल का था, उसमें हमारा कोई लेना देना नहीं है। हम इजराइल को मना कर रहे हैं युद्ध के लिए, लेकिन इजराइल नहीं मान रहा है। इससे साफ पता चलता है कि AMERICA अब अपने कदम पीछे खींच चुका है। जो AMERICA नाइन ग्यारह से तुलना कर रहा था और नाइन ग्यारह के हमले से तुलना किया जा रहा था सात अक्टूबर के हमले को, अब वो AMERICA अपने कदम को पीछे खींच चुका है। जो AMERICA ये कह रहा था कि इस हमले को बिल्कुल भी सहा नहीं जाएगा, इसे सह नहीं दिया जाएगा, हमास को ख़त्म करना होगा, वो AMERICA पीछे हट चुका है और अब इजराइल के खिलाफ बयान दे रहा है। सोचिए, जो बाइडन की और शी जिनपिंग की मीटिंग हुई है, बैठक हुई है, वहां पर तमाम चीज़ें निकल कर आई है और साफ तौर पर AMERICA अब जो है इजराइल से अपना पीछा पलरा झाड़ते हुए नजर आ रहा है, क्योंकि उसे अपना बिजनेस का लॉस दिखाई दे रहा है, उसे अपने जो है और लगातार जिस तरीके से ईरान अमेरिकी ठिकानों पर हमले कर रहा है, इससे AMERICA घबराया हुआ है। लेकिन जो नेतन्याहू को ये चीज़ समझ नहीं आ रही है, वो अकेला पड़ चुका है, अकेले अलग थलग पड़ चुके हैं। इजराइल दुनिया में अकेला पड़ चुका है, नेतन्याहू की दुनिया भर में निंदा हो रही है, उनके अपने मंत्री निंदा कर रहे हैं, अपनी जनता निंदा कर रही है। बावजूद इसके उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि वो किस ओर अपने कदम को बढ़ा रहे हैं। वहीं आपको बता दें कि इजराइल में जो तेल और ईंधन खत्म हो चुके हैं। हालिया अपडेट ये है कि आर्थिक संकट में से बुरी तरीके में से जूझ रहा है इजराइल, बुरी तरीके से आर्थिक संकट में फंस चुका है। उसके प्रोडक्ट्स का दुनिया भर में बॉयकॉट हो रहा है और तमाम लोग जो हैं इजराइल के खिलाफ विरोध प्रदर्शन निकाल रहे हैं। तमाम देश जो है वो लगातार दबाव बना रहा है इजराइल पर कि ये युद्ध रोका जाए, मानवता को देखते हुए वहाँ की जनता को बख्श दिया जाए, जो गुलामी और फिलिस्तीनी जो है वो आज़ादी चाहते हैं। तो सोचिए ये युद्ध किस ओर जा रहा है, किस तरीके से जो है बयान दिया था नेतन्याहू ने, लगातार दावे कर रहे थे कि वो तो दो दिनों में पूरे गाजा को कब्जा कर लेंगे। आज तैंतालीसवां दिन है और वो कुछ नहीं कर पाए हैं, उल्टा चारों तरफ से खुद ही फंस गए हैं। जैसे कि हमने आपको पहले भी बताया था कि किस तरीके से जाल बिछाया है हमास ने, न्योता देकर बुलाया गया है इजराइल को लड़ने के लिए। टनल में उसने कई महीनों तक के लिए लड़ने के लिए अपने राहत सामग्री और मिसाइलें और तमाम जो है लड़ाकू चीज़ें हैं वो उसे इकट्ठा कर रखा है और लगातार लड़ाई जारी है। आखिर ये लड़ाई कहाँ तक जाएगी और कब तक क्या कुछ होगा, पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिए, हमें कमेंट कर अपनी राय ज़रूर बताइए। धन्यवाद।